सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सब? आप सभी का welcome है Poonam Kaur Recipes में। सो, आज मैं आपके लिए एक डिफरेंट सा नाश्ता लाई हूँ। अगर आप रोज के नाश्ते से बोर हो गए हैं तो ये रेसिपी आप ही के लिए है। तो फिर देर ना करते हुए चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी।
तो ये देखिए हमारे काफ़ी सॉफ्ट tasty आलू सूजी के बॉल्स हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ढाई कप पानी लिया है, ध्यान दीजिएगा, एक ही कप से मेज़रमेंट कीजिएगा और एक कप सूजी ले ली है। एक कप सूजी के लिए ढाई कप पानी बिल्कुल बराबर है। तो अब ये दोनों चीज़ें हो चुकी हैं। उसके बाद मैंने एक कप यहाँ पर फ्रेश नारियल जो होता है उसे कद्दूकस कर इस्तेमाल किया है। साथ ही दो थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च ले ली है, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, नमक लेंगे स्वाद के अनुसार। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई रख ली। कढ़ाई में हम सूजी डालेंगे और सूजी को हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट तक भुनना है ताकि जो इसका टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आए। तो ये देखिए मैं लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर सूजी को चार से पाँच मिनट तक भुन रही हूँ। आप देखेंगे, आप इसे छोड़ मत दीजिएगा, चलाते रहिएगा, क्योंकि क्या होता है फिर नीचे से सूजी लगने लग जाती है, तो आप इसे चलाते रहिएगा। थोड़ी देर में आपको इसकी अच्छी सी खुशबू आने लग जाएगी, बहुत ज़्यादा नहीं चलाना, इतना चला लिया सफिशेंट है। तो उसके बाद अब हम आगे की चीज़ें हम इसमें ऐड कर देते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें हमने जो चीज़ें ले ली थी, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, हरी मिर्च और जो फ्रेश नारियल मैंने कद्दूकस करके लिया था वो भी हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। साथ ही मैं इसमें नमक डाल रही हूँ जो एक से डेढ़ बड़ा चम्मच है। याद रखिएगा नमक आप इसी स्टेज पर ऐड करेंगे, उसके बाद नमक हमें ऐड करना ही नहीं है। तो बिल्कुल स्वाद के अनुसार आप नमक ऐड कीजिएगा। तो ये देखिए इन सभी चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया और इसके बाद जो हमने ढाई कप पानी ले लिया है, पानी का मेज़रमेंट बिल्कुल बराबर रखिएगा, ज़्यादा या कम मत रखिएगा। ढाई कप बिल्कुल जितनी सूजी हो उसी कप से मेज़रमेंट करके अब हम वो पानी इसमें ऐड कर देंगे और अब इन सभी चीज़ों को मिलाएंगे। अब नमक कैसे पता लगे कि बराबर है कि नहीं, तो ये जो पानी हमने सूजी में ऐड किया है, अगर आप हल्का सा ऐसे चख लेंगे ना तो आपको पता लग जाएगा कि नमक की मात्रा बराबर है या नहीं। कम लगे तो यहीं पे ऐड कर दीजिएगा। अब हम इसे मिलाकर ढक्कन लगाकर पकने देंगे जब तक जो पानी है सूजी के साथ अच्छी तरह से मिल ना जाए, जितना पानी है सूजी अब्सॉर्ब ना कर ले। तो मैं इसे ढक्कन लगा देती हूँ ताकि जो इसका रिज़ल्ट है वो थोड़ा अच्छा आए। ढक्कन लगाकर दो मिनट छोड़ना है, बहुत ज़्यादा मत छोड़ दीजिएगा आप इसे। दो मिनट के अंदर देखेंगे सारा पानी सूख जाएगा। तो उसके बाद मैंने इसके ऊपर डाला है एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल का और इसे हम करेंगे मिक्स। देखिए थोड़ी देर में एक ही मिनट के अंदर आप देखेंगे कि ये जो है एक जगह इकट्ठा होने लग जाएगा सूजी का जो ये मिक्सचर है।
और ये देखिए, बिल्कुल परफेक्टली रेडी है। अब हम इसे एक बर्तन में बाहर निकाल लेंगे। ये काफ़ी गर्म है अभी सेट करने के लिए तो मैं इसे छोड़ देती हूँ तीन से चार मिनट, क्योंकि अभी काफ़ी गर्म है, मैं इसे हाथों से सेट नहीं कर पाऊँगी। तीन से चार मिनट के बाद जब ये हल्का ठंडा हो जाए, बिल्कुल ठंडा भी नहीं करना, हल्का ठंडा करना है। अब हम इसमें डालेंगे आलू। यहाँ पे मैंने उबले हुए आलू का इस्तेमाल किया है। क्या होता है, जो सूजी का मिक्सचर होता है, अगर आप उसके बॉल्स बनाकर यूज़ करेंगे ना तो काफ़ी फीके फीके से लगते हैं और सूजी सूजी सा टेस्ट आता है बिल्कुल। थोड़ा सा यूनिक टेस्ट के लिए यहाँ पे मैंने डाले हैं उबले हुए आलू। और अगर आप इसे थोड़ा और चटपटा करना चाहते हैं ना तो थोड़े मिक्स हर्ब्स और रेड चिली फ्लेक्स का भी यहाँ पर इस्तेमाल कर लीजिएगा, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। बट आज मैंने यहाँ पर सिर्फ दो से तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू डाले हैं। ये देखिए, ये इंदौर वाले आलू हैं, जैसे मैं हमेशा इस्तेमाल करती हूँ ताकि इनका बिल्कुल बेस्ट टेस्ट आ सके। अब हमारा मिक्सचर भी थोड़ा ठंडा हो चुका है और आलू भी नॉर्मल टेम्परेचर पे थे। आलू को दो विसल लगा के मैंने उबाल दिया था और उसके बाद ठंडे होने के बाद मैंने उनका इस्तेमाल किया है। अब हाथों की हेल्प से इसे मसल मसल कर अच्छी तरह से एक आटा कैसे हम लगा कर तैयार करते हैं, बिल्कुल वैसा ही हमें यहाँ पर तैयार करना है। अभी भी मिक्सचर थोड़ा गर्म है, इसलिए मैं थोड़ा धीरे धीरे सेट कर रही हूँ। और चाहें तो आप यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल ले लीजिएगा ताकि ये प्रॉपरली चिकना होकर तैयार हो सके। ये पता नहीं लगना चाहिए कि सूजी है, मतलब बिल्कुल सेट हो जानी चाहिए। तो चार से पाँच मिनट तक आप इसे अच्छी तरह से मसल कर गूंथ कर तैयार कीजिएगा ताकि आलू भी इसमें रच जाएं, सारी चीज़ें भी रच जाएं और एक आटे की तरह बनकर तैयार हो जाए। याद है आपसे मैंने कहा था कि नमक थोड़ा सा सही मात्रा में डालिएगा, कम मत डालिएगा, क्योंकि अब हमने इसमें आलू डाले हैं तो थोड़ा सा और नमक स्प्रेड हो जाएगा, इसीलिए थोड़ा सही नमक डालेंगे तो अच्छा रहेगा, वरना फीका सा लगेगा। अब ये देखिए, बिल्कुल आटे की तरह लगाकर मैंने इसे तैयार कर दिया है। पाँच से छः मिनट अच्छी तरह से मसल कर मैंने इसे गूंथा है। तो अब बस पहले मैं अपने हाथों को वॉश कर लेती हूँ और उसके बाद इनके बॉल्स बनाने की तैयारी करते हैं। तो ये देखिए, अब मैंने अपने हाथों को अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। अब हम अपने हाथों को थोड़ा सा ग्रीस करेंगे, हथेलियों पे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा लेंगे ताकि हम इसके अच्छी तरह से बॉल्स बना पाएँ। अब जो इसके बॉल्स हम बनाएंगे वो बहुत ज़्यादा बड़े आकार के नहीं बनाएंगे, छोटे-छोटे नींबू जितने आकार के बॉल्स इस तरह से देखिए। पहले थोड़ा सा मिक्सचर लीजिएगा, हाथों में उसे थोड़ा सा सेट कीजिएगा, बाइंड कीजिएगा। उसके बाद एक ही मिनट के अंदर आप ये देखिए इस तरह से शेप दे पाएंगे। बड़ा आसान है इसे शेप देने में, ज़्यादा वक्त आपका नहीं जाएगा। इसी तरह से हम सभी बॉल्स को बनाकर तैयार कर लेंगे। याद रखिएगा बॉल्स की साइज़ थोड़ी ज़्यादा बड़ी मत रखिएगा, क्योंकि स्टीम होने के बाद जब हम इन्हें स्टीम करते हैं ना तो थोड़ी सी साइज़ इनकी फूल जाती है, तो थोड़ी मीडियम साइज़ के बॉल बनाइएगा। अब हमने काफ़ी सारे बॉल्स बना लिए। अब दूसरी ओर इस तरह से मैंने एक छन्नी ले ली है और इसमें भी मैंने थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा लिया था, ग्रीस कर लिया है इसे। अब सभी बॉल्स को रख देंगे। इसमें जितने भी बॉल्स आप बनाएंगे थोड़ी थोड़ी सी दूरी पे रखिएगा अब ये देखिए जितने बॉल्स भी आ सके, या फिर एक प्लेट होती है जिसमें इस तरह से डॉट्स बने होते हैं, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसे ग्रीस करके उसका इस्तेमाल कीजिएगा। अब यहाँ पे मैंने कढ़ाई में पानी ले लिया है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं लिया है, थोड़ा सा पानी लिया है। अब उसके ऊपर हम ये छलनी रख देंगे और इसे हम कवर करके, गैस का फ्लेम यहाँ पर आप मीडियम रखिएगा, कवर करके 10 मिनट, उससे ज़्यादा नहीं, बस 10 मिनट आप, आप इसे पकाइएगा। उसके बाद आप गैस का फ्लेम बंद कर लीजिए। और मैं यहाँ पर आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए हमारे जो आलू और सूजी के बॉल्स थे वो बहुत अच्छी तरह से स्टीम होकर तैयार हो चुके हैं। काफ़ी गर्म है अभी, तो थोड़े ठंडे होने के बाद मैं इन्हें प्लेट में बाहर निकाल लूँगी। और अब यहाँ पर हम करते हैं फाइनल तड़के की तैयारी। तो फाइनल तड़के के लिए मैंने उसी कढ़ाई में जिसमें हमने पहले सूजी को मिक्सचर बनाया था ना, उसी कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच हम लेंगे रिफाइंड ऑयल का। जैसे ही हमारा तेल अच्छी तरह गर्म हो जाएगा, हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच राई, कड़ी पत्ते, तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च या पतली लंबी कटी हुई हरी मिर्च का आप इस्तेमाल कीजिएगा इस रेसिपी में। और जब तक राई फूटे और कड़ी पत्ते पके हम इसे मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं। आप चाहें तो इसमें काजू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, साथ ही यहाँ पे जीरे का इस्तेमाल किया जा सकता है, सूखी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया जा सकता है। तड़का आपके ऊपर है, जैसा भी आप पसंद करते हो, बट राई ज़रूर डालिएगा, राई से काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा इसका। उसके बाद गैस का फ्लेम लो करेंगे और अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। याद रखिएगा गैस का फ्लेम लो रखिएगा, उसी स्टेज पर लाल मिर्च का पाउडर ऐड कीजिएगा, वरना क्या होगा, अगर तेल बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो लाल मिर्च हमारी जल जाएंगी। जैसे ही लाल मिर्च ऐड करें जल्दी से आप उसे मिला लीजिए। देखिए लाल मिर्च जो होती है ना बहुत जल्दी से जल जाती हैं, तो जल्दी से आप इसे मिला लीजिए, कम से कम दस सेकंड के अंदर। जैसे ही आप इसे मिला लें, सभी बॉल्स जितने भी हैं हमारे, अब हम वो इसमें ऐड कर देंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखिएगा जब तक आप बॉल्स ऐड कर रहे हैं तब तक मिर्च जलनी नहीं चाहिए। आप इस स्टेज पर नींबू के रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और भी चाहें तो इसी स्टेज पर थोड़ा कद्दूकस करके नारियल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे टेस्ट देने के लिए। अब बस हमें कुछ नहीं करना, अब हम इसे मिलाएंगे और नमक नहीं ऐड करेंगे। नमक हमने पहले ही ऐड किया है, अब ऐड करेंगे ना तो थोड़ा कच्चा कच्चा सा नमक लगेगा, इसलिए मैंने आपसे पहले ही कहा था कि नमक उसी स्टेज पर ऐड कर लीजिएगा। अब बस चार से पाँच मिनट तक इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे दोनों साइड से, और इन आलूओं के और सूजी के बॉल के ऊपर एक क्रिस्पी सी लेयर बन जाएगी और ये खाने में भी बहुत अच्छे सॉफ्ट लगेंगे और गर्मियों के लिए तो बिल्कुल लाइट वेटेड नाश्ता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हेल्दी भी है और tasty भी है। उसके बाद हम इसे हरा धनिया डालेंगे और सर्व करेंगे। तो ये बिल्कुल गर्मा गर्म रेडी है सर्व करने के लिए। तो बस आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
तो देखा आपने, इस तरह से हमने बहुत ही बेसिक सारी चीज़ों के साथ घर में अवेलेबल जो होती हैं एक बहुत अच्छा सा नाश्ता बनाकर तैयार किया है। आप इसे कुछ हटके खाने के लिए एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे जो रेड कलर में सब्सक्राइब है उसे क्लिक कर कर बेल आइकन दबाएं ताकि आपको मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल सके। तो अब मैं आपके साथ मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।